हलो फ्रेंस वेलकम बेक टू माई चैनल तो फ्रेंस जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि मैं यहां पर विंटर गार्डन की जो प्रपेशन करें हैं उसका एक सिरीज बना रही हूँ यानि कि मैं विंटर गार्डन के कौनकम से प्लांट रेडी कर रही हूं कैसे इन सब पेशन सेप्रेट वीडियो बनाके एक सिरीज बना रही हूँ ताकि आप अगर किसी भी ब्लांट के बारे में जानना चाहते हैं तो उस एक प्लेइलिस्ट पे क्लिक करके और सारे ही विंटर गर्डन की तयारी को देख सकते हैं तो आज का जो वीडियो है वो है डैल स्टियर के प्लांट्स है जिनको मैंने बचा के रखा हुआ है पर इनकी कंडिशन कुछ इस तरीके से हो जाती है और इन प्लांट्स को हमें फिर से कटिंग शेटिंग करके और अच्छे से रैडी करना होता है ताकि अच्छी ग्रोध कर पाए एक अच्छा शेप ले पाए और अच्छे से इन में फ्लावरिंग हो पाए अभी भी आपने कुछ प्लांट्स पे बर्ट्स देखी तो यह बर्ट्स आपने देखा अन हैल्थी सही है यह तो ठीक से खिलेंगी नहीं या फिर थोड़े-छोटे से फ्लावर खिलेंगे तो अगर इन प्लांट्स को हम ऐसे ही रहने देंगे तो इनमें अच्छी फ्लावरिंग नहीं होगी इसलिए हमें इने करना है रेडी तो मैं निकाल लेते हूं अपने सारे प्लांट्स को थोड़ा बाहर और देखें कुछ इस तरीके से इनकी ब्रांचेस आड़ी तेड़ी सी हो गई है जो कि यहां वहां लटक रह द्रड़ाइंगी यह आगे चलके खराब हो जाएंगी तो हमें इनमें से कटिंग लेकर हमें इसके और भी प्लांट्स रेडी करने है जो पुराने प्लांट्स है उन्हें हमें अच्छे से फैटलाइजर देना है और उनकी प्रूनिंग करनी है थोड़ी थोड़ी सी ताकि इनमें अच्छी ग्रोथ हो और हेल्डी फ्लावर आ सके इस पे तो चले स्टार्ट करते हैं वीडियो को यहां पर देखिए यह मैंने कुछ प्लांट निकाल लिए हैं सामने तो यह जो मुझे ठीक ठाक लग रहा था इसे मैंने सपोर्ट देखे और एक स्टिक लगा के और उसे बान दिया है ताकि अच्छे से सीधा सीधा ग्रोथ कर सके और उपर से मैं इसके पिंचिन कर दूँग और देखिए कुछ इस तरीके से ब्रांचेस हो जाती है तो इन्हें रखना और संभालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है इसलिए इनकी प्रूनिंग करके इन्हें एक शेप दिया जाता है तो इनमें काफी बड़े-बड़े फ्लावर लगते हैं तो ब्रांचेस उससे भी देखिए हर ब्रांच पे अभी भी कलिया है लेकिन इन कलियों के लालच में नहीं पढ़ना है अभी इन्हें हटा देना है ताकि हम इनसे अच्छी फ्लावरिंग ले पाए तो मैं इनकी अब कटिंग कर ले रही हूं और इनमें से कुछ कटिंग अलग से रैडी करूंगी मै मैंने इसकी थोड़ी सी गुड़ाई करके और मिटी निकाल ली है और डेहलिया के प्लांट पे नीचे बल्ब भी होते हैं तो उनकी गुड़ाई करते समय हमें थोड़ा सा ध्यान देना है कि वह डैमेज ना हो इन्हें बल्ब से भी मल्टिप्लाय किया जाता है लेकिन मेरे इन प्लांट में जो बल्ब थे अभी वो ठीक से डेवलब नहीं हुए हैं काफी चोटे थे तो मैं उन्हें ज्यादा छेड़खानी नहीं करूंगी मैं इन्हें कटिंग से ही लगाऊंगी तो देखें जिस नोड से जहां से यह अलग से स्टैम निकल आई है तो इन्हें में कट करके सेपरेट सेपरेट इनकी कटिंग लगा लूँगी और सेपरेट सेपरेट इनके प्लांट बन जाएंगे तो इस तरीके से देखिए कटिंग मैं करके दो तीन जितनी निकलेंगी उसके बाद इसकी जो मैंने गुडाई कर दी है मिट्टी उसमें अच्छे से कंपोस मैं जरूर बताऊंगी अभी हम लगा लेते हैं इसकी कटिंग तो देखें यहां पे काफी सारी मैंने कटिंग निकाल ली है और कटिंग लगाने के लिए मैंने जो सॉइल मीडिया लिया है यहां पे मैंने लिया है कोको पीट और नॉर्मल सॉइल इन दोनों को हाफाफ मिक्स क आप मिला लिया हें चा अपास कोगोपीट नहीं तब आप सैंड ले सकते हैं या फिर सेंड और मिट्टी को सॉयल को मिक्स करके भी आप इसके कटिंग लगा सकते हैं पस मतलब इतना होता है कि हमें जो कटिंग के लिए सॉयल मीडिया लेना है वो थोड़ा पोरस हो सॉप्ट हो ताकि उसमें डूट्स इजली डेवलप हो सके तो देखे इस तरीके से स इस पे पुश कर दूँगी एक हाथ से मुझे कटिंग लगाने में थोड़ी दिकत जाएगी इसलिए मैं आपको यहां पे एक ही कटिंग लगा के दिखा रही हो और उसके बाद मैं लगा के आपको इसका दिखाऊंगे कि किस तरह से मैंने लगाया हुआ है नीचे-नीचे की सारी पतियां हमें हटा लेनी है और कुछ इस तरीके से देखिए फंडी साइड लगा लेते हम ताकि नीचे की जो स्टैम है वो किसी भी तरह के फंगस से बची रहे कोशिश हम पूरी करते हैं किसी भी कटिंग को सक्सेस करने के लिए और इस तरह से पुश करके सिर्फ हमें इस तरह से हलका सा दबा देना है या फिर आप पॉट को उठा के इस तरह से थोड़ा सा डब डब भी कर सकते हैं तो उससे क्या होता है जो एर बबल्स होते हैं वो खतम हो जाते हैं और इस तरह से मैं और भी कटिंग्स लगा ले रही हूँ देखिए और यहां पे मैं आपक दिखाना चाहती हूँ कि जो इस तरह की आड़ी टेड़ी ब्रांचेज है तो मैं इसे काफी छोटा नहीं करके कुछ इस तरीके से रख रही हूँ क्योंकि इसके नोड है यहां पे तो हो सकता है यहां से भी इनकी अलग से शूट निकल आए तो इस तरह से मैं इसे कवर कर देखे कटिंग लगाने के बाद इसके जो कुछ बड़ी बड़ी पत्या है वो मैंने हटा दी है सारी पत्या मैंने नहीं हटाई है कुछ पत्या रहने दी है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि कुछ पत्या रहने से कटिंग में ज्यादा चांसे होते हैं ग्रो होने के उन्हे मोटिवेशन या यू कहें इंक्रेज होती है वो कटिंग ग्रो होने के लिए तो यहां पर देखिए मैंने इस तरह से दो तीन पॉट में कटिंग लगा के रग दी हैं और अब मैं आपको बदाऊंगी कि जो प्लांट हमने छोड़े हुए जिनमें से हमने कटिंग लिए जो कि लगते बहुत जव्यवरत नहीं होती है उन्हें फैटलाइजर देने की हमें ऐसा फैटलाइजर देना है जो कि सरिप उसकी ग्रोथ को बढ़ा सके अभी हमें फ्लावरिंग के लिए कोई फैटलाइजर नहीं देना हैे तो मैंने यहां पर गुबर की खात के साथ सरिप थोड़ा सा और थोड़ा सा मैंने इसमें मैंगनेशियम सलपेट मिलाया है यह जारी ही चीज़े प्लांट की ग्रोथ को इंप्रोव करने में हेल्प करते हैं यहाँ पे मैं आपको 6 दिन के बाद का रिजल्ट दिखा रही हूँ इन प्लांट्स को सेमी शेड में रख दिया था मैंने और यहां पे देखिए जहां से मैंने कट किया हुआ है और वहां से देखिए दो दो ब्रांचे निकली है और नीचे से भी इन में कुछ आपको शूट दिख रही होंगी जो कि अभी छे दिन के अंदर का रिजल्ट है और भी बढ़ी होंगी और ये स्टैं तो रह गई थी तोड़ी से ड्राय हो गई है इसे मैं हटा देती हूं मैंने तब हटाना बोल गई थी देखिए इसका में इसस तरह से बिस्वार प्रहन कोशिशिए पानी में मुझ से रख फो नहीं होती है ुब आपने कभी हैं कि ए स्च कटिंग लगाने की तो यहां पे देखिए यह को अबी 6 ही दीन हुए है तो उमीद है करते से यह को ठोड़ा सा भी हलगा की पहले है उन पे आप रचल्ड देख सकतें तो कुछ इस तरीके से आप भी अपने डेलिया प्लाव्हक्यं करto फ्रेंस उमीद है यह वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेलफुल लगा होगा वीडियो हेलफुल है तो वीडियो को लाइक करके और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए रेगुलर व्यू जरूर दे या फिर मेरे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो कि ये भी ग्रोव हो जाएंगी ओके ग्रोव हो जाएंगी ओके ग्रोव हो जाएंगी ओके अ